जय श्री राम। सिंह राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से आपके दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, आज बात करेंगे गुरुवार तीन अक्टूबर का दिन आपके लिए क्या लेकर के आया है। तो आइए राशिफल जानने से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। आज गुरुवार तीन अक्टूबर 2024, अश्विन शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि, विक्रमी संवत दो हज़ार इक्यासी। आज का सूर्योदय छह बज के पंद्रह मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त छह बज के चार मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा कन्या राशि में रहेंगे पाँच बज के छह मिनट सुबह तक, उसके बाद तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बात करेंगे आज के मुहूर्तों की। ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के अड़तीस मिनट से सुबह पाँच बज के सत्ताईस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के छियालीस मिनट से बारह बज के तैंतीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के आठ मिनट से दो बज के पचपन मिनट तक। आज के दिन अमृत काल का समय रहेगा आठ बज के पैंतालीस मिनट सुबह से लेकर दस बज के तैंतीस मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा एक बज के अड़तीस मिनट दोपहर बाद से तीन बज के सात मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती है। अब आइए जानते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो सिंह राशि के दोस्तों, आज ऑफिस में आपकी तरक्की का दिन है। आपके अधिकारियों को आपका कोई काम बहुत पसंद आ सकता है। ऑफिस में आपके वेतन वृद्धि की बात भी हो सकती है, जिससे आप काफ़ी खुश रहेंगे। यदि आप अपना खुद का व्यवसाय करते हैं तो आपको कुछ सामान लेने के लिए बाहर जाना पड़ सकता है। आपका काम सफल होगा। आज किसी काम में पहले लगाए गए धन से आपको लाभ देखने को मिल सकता है। व्यवसायिक दृष्टि से आज का समय बहुत अच्छा कहा जा सकता है। सब कुछ अपनी सामान्य गति से काम करेगा। नौकरी पेशा जातकों के लिए नए अवसर प्राप्त करने का उत्तम समय है। नए परिचित या नए सौदे चिंता का कारण बन सकते हैं। कोई आपके लिए आर्थिक समस्या भी खड़ी कर सकता है। मातृ संबंध आपको किसी अप्रत्याशित तरीके से अपार लाभ दिला सकते हैं, यानी माता के पक्ष से आज आपको लाभ मिलने की संभावना है। अनैतिक संबंधों के कारण आपकी छवि खराब हो सकती है, इसलिए इस प्रकार के कार्य आज बहुत सोच समझ कर कर करने की जरूरत होगी। आध्यात्मिक खोज आपको अपना खोया हुआ आत्मविश्वास वापस पाने में काफ़ी मदद कर सकता है। व्यापार और नौकरी में परिवार का हर प्रकार का सहयोग मिलेगा। कार्य क्षेत्र में सोच समझ कर बोलें। तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे। व्यापार में लाभ के योग हैं। आप घर में इस्तेमाल होने वाली चीज़ें आज खरीद सकते हैं। अपनी सोच सकारात्मक रखें। साथ ही यह समय आपके लिए शुभ है। भाई बहनों के साथ किसी भी प्रकार के विवाद की पारिवारिक जीवन में अस्थिरता पैदा कर सकता है। प्रेम संबंध यथावत रहेंगे। समर्पित परिश्रम से यदि आप वरिष्ठों को संतुष्ट कर सकते हैं तो आज आपको अच्छा फायदा देखने को मिल सकता है। सिंह राशि के दोस्तों, नौकरी और व्यवसाय के फैसले भावनाओं के आधार पर न लें। विवाद का सामना करना पड़ सकता है। कोई पुराना विवाद सामने आ सकता है। पारिवारिक समस्या भी थोड़ी सी बनी रहेगी।
और इसकी वजह से मानसिक परेशानी आपकी बढ़ सकती है। यह आपको थोड़ा परेशान कर सकता है। वाहन का प्रयोग सावधानी पूर्वक करें। आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा। आपको अपने काम के महत्व को समझने की ज़रूरत है। आज जो कि जो भी काम ज़्यादा ज़रूरी है उसे आज ही पूरा करें। हालांकि काम पूरा करने में आपके सामने कुछ चुनौतियां भी आ सकती हैं। आपको अपना काम बहुत समझदारी से करना चाहिए। छोटे बच्चे अपने माता पिता से किसी बात पर जोर दे सकते हैं, उनकी इच्छा भी पूरी हो सकती है। सिंह राशि के दोस्तों, आज का दिन काफ़ी विवादास्पद भी साबित हो सकता है। आपको अपने वरिष्ठों की उपेक्षा का सामना करना पड़ेगा और आपके सहयोगी आपकी कमजोरियों को भुनाने और आपका खेल बिगाड़ने का काम करेंगे। साथ ही व्यापार में अच्छा लाभ मिलेगा, करियर में सब कुछ बेहतर रहेगा। अगर आपने ब्यूटी ब्यूटी सैलून खोल रखा है तो आज वह काम अच्छा चलेगा। आप किसी नए व्यवसाय की योजना भी बना सकते हैं। साथ ही किसी काम से शहर से बाहर ट्रिप पर जाने का विचार भी बना सकते हैं। सिंह राशि के दोस्तों, नौकरी या काम से जुड़े नए विकल्प आपको मिल सकते हैं। हालांकि आपको जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचना चाहिए। आज के दिन आप विस्तार योजनाओं को लागू करने की पूरी कोशिश करेंगे। किए गए वादों को निभाएं और दूसरों पर भरोसा करें। अपनी काबिलियत दिखाने का यह सही समय है। साथ ही ब्रेकअप से बचने के लिए एक दूसरे का भरोसा ना तोड़ें। आज का दिन आपके रिश्तों को अधिक महत्व देंगे। परिवार में खुशियां आएंगी। आपका काम समय पर पूरा हो जाएगा। आज आज के दिन अगर आप किसी हलवाई की दुकान से जुड़ा कोई काम करते हैं तो आपका काम बहुत अच्छा चलेगा। आप खुद को ऊर्जावान महसूस करेंगे। दाम्पत्य संबंधों में मधुरता बनी रहेगी। परिवार के साथ कहीं बाहर जाने का प्लान भी बना सकते हैं। तो सिंह राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। तब तक के लिए जय श्री राम।